नमस्कार करता हूँ सबसे पहले तो स्वाकत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल में और देखे मैंने समाद से तू के भाग वन और भाग टू डाले थे बहुत आप सभी ने उन दोनों भागों को बहुत जादा सपोर्ट किया और कमेंट बॉक्स में मांग आई कि समाद से त प्रश्ण आने वाले हैं 12ल कि बताया था प्रस्ट पार्ट में तो ये पूरे नंबर कवर हो जाए ये में इस तरह का प्रियास करूँ गा इन तीनों भागों में तो आज तीसरा व्लश्ट पार्ट है तो आएं बिना देरिकि इसको शुरू करते हैं और चलिए देखते हैं मैं folder खोल लेता हूं जिसमें मैंने समाद सेत्व के नोट्स बनाई है और उसको समझते हैं कोसि देखे शुरूआत करते हैं यहां से पाई से अगर से भाग 3 को संक्षित घ्र डेक्त करिए YouTube पाई संर्ण से अंध इंटरनेट पत्रकारिता पर संक्षित टिपने कीजिये इंटरनेट पत्रकारिता यह वन्यार्ण इन्टे पर. पत्रकारिता फिलाल ज्यादा ही कुछ चल रही है इंटरनेट पत्रकारिता को वेब पत्रकारिता भी कहते हैं वेब पत्रकारिता इसलिए कह सकते हैं क्योंकि वेब साइड चलते हैं इसलिए ओनलाइन पत्रकारिता भी इसको कह सकते हैं साइबर पत्रकारिता भी इसको कह सकते इसके अन्य नाम हो जाएंगे इंटरनेट पत्रकारिता के ही और देखे बात करें इंटरनेट पत्रकारिता की सुरुवात की तो इस 1903 में सुरुवात हुई थी इंटरनेट पत्रकारिता की अभी मैं इसको पढ़ता हूँ देखे इंटरनेट पर खबरों का आदान प्रदान इंटरनेट पत्रकारिता कहलाता है, इसे ओनलाइन पत्रकारिता, ओनलाइन क्योंकि आज कल देखें प्रते एक चीज जो नेट पर चलती है, उसको ओनलाइन कहाता है, साइबर पत्रकारिता या वेब पत्रकारिता, वेब पत्रकारिता का मतलब क्य सोरी मैं यहां लिखना बूल गया आप ध्यान रखना इंटरनेट पत्रकारिता का भारत में प्रत्थम चरण 1903 में हुए हुए जबकि भारत में इसके दूसरे चरण की शुरुआ 2003 में हुए और दूसरा चरण इसका प्रभावी चरण माना जाता है कि इंटरनेट पत्रकारिता में भारत की पहली साइट है रेडिव.com जबकि यह तो पहली साइट है पहली साइट थी इसलिए क्या है कि विशुद रूप से इसमें पत्रकारिता नहीं हो पाई अन्य चीज़े इसमें ज्यादा थी जबकि विशुद पत्रकारिता शुरू करने आ गई होगी अब अगला सरण देखे फीचर लेखन की मुख्य बातों पर प्रकाश डालिए फीचर लेखन हमने पढ़ाता तो फीचर लेखन की मुख्य बाते देखे पांच बिंदू आपको याद रखने है तत्यों का संग्रह उद्देश्य प्रस्तूति करन सीर्षक तथा आमुक और साज सज्जा ये फीचर लेखन की पांच बाते आप ध्यान रखेंगे तत्यों का संग्रह उद्देश्य प्रस्तूति करन सीर्षक तथा आमुक और साज सज्जा इसके बारे में तो देखे तत्यों के संग्रह में क्या करना है कि जिस भी विश्य पर हमें फीचर लिखना है उससे समझे तत्य हमें जुटाने पड़ेंगे तो देखे जिस विश्य पर फीचर लिखा जाना है उससे जुड़े तत्यों को एकत्रित करना पांच है फीचर लेखन की पांच मुख्या बाते हैं दूसरे नमबर पर उद्देश है देखे कोई भी फीचर की बात च्र케 में लेखने की यह कोई भी हम विदा लिखते हैं Top 10 उसका उद्देश से जरूर्म इसपर समय प्रस्तित किया जाना चाहिए। उसके बाद सीर्षक और आमूक तुर्षक हो चाहिए। इस प्ष्ट रहो हो चाहिए तो चित्रों रेखा चित्रों और ग्राफिक्स के दवारा फीचर की साद सज्ञा करोड़िये। साइड में चित्र भी बना देने चाहिए मतलब जो बात आप बता रहें चित्रों के मादिम से उसको ऐसा सजा देना चाहिए कि वो रोचक हो जाए तो यह फीचर के पांच है पांचों का एक बार दुबारा से याद रखें सबसे पहले तत्यों का संग्रह उद्देश्या प् प्रमुक आदार समवाद है कथन को इस पूषट कीज़े देखें समवाद बिना साख्सातकार का कोई मैथव नहीं हो रहा तो वह बहस और बात generate कोई मतलब नहीं निकलेगा उसकी पुष्टता नहीं होगी, तो समवाद में देखे, साक्षातकार में समवाद का क्या क्या है, मैं तो है, समवाद ही इंट्रियू लेने वाद देने वालों की बात्चीतवा बहस को पुष्ट करता है, उसके बाद देखे, समवाद, अब देखे, क्या होता है, समवाद के अनुसारी साक्षा साथकार का प्रकार ही चेंच हो जाता है समवाद्य इंट्र Dimális लेने वे देने वालेerto की बहार बहस खरता है एक तो यह मैमृत हो गया समवाद के अनुसार साथकार का परकार बदल जाता है, जब सामने वाला अपनी यादे बयान करने लग जाए, तो वह संस्मरणा आत्मक साक्षातकार बन जाएगा, जब वह अपने पात्र की वेस्बुसा वेख्तित्वा का वर्नन करें, तो वह रेखा चित्रा आत्मक बन जाता है, और एक बात और ध्यान र पत्रकारिता के बारे में पूछ ले जाता है और हमें वो प्रस्ण आते हैं भी गलत हो जाता है तो मैं इस प्रस्ण को देने का मेरा उद्देश से यह है कि सभी पत्रकारिता है उनके बारे में मैं अल्रेडी पता है तो अगर पत्रकारिता से समझेद कोई भी प्रस्ण आ जा ओपार लिएगो तो आई बटन पर देख ले बकूरा, बेरे अब देखो, मैं इसको पढ़ूंगा बाद में पहले, आप में सोचम superstyg का ररेता क्या हो सकती है। इसीधी शी बात हैं क्येलों के बारे में जॉनकरी देनेसे समझजिट पत्र का रहे था, फिल्म पत्र कारिता, फिल्म और उसके करलाकरों से समझें पत्र कारिता वाणी जीग, व्यापार की खबरों से समझें आ जाएंगी अब मैं इनको पड़ देता हूँ, देखे सबसे पहले है खेल पत्र कारिता कहला थे बिल्कुल सिंपल सी दिशी बात किसी भी चीज में देख लो खेलों में कई बार ऐसी पूछ सकता आपको कि खेल पत्रकारीता में एक खेल के पत्रकार में क्या गुण होने चीए तो उसको खेलों की समझ होनी चीए उसकी good द्रिष्टी होने चीए ये सबी में आप य वानिजे की समझोने चाहिए और गूड द्रिष्टी सभी में गूड द्रिष्टी की जरूरत है ये दो बातें आप सभी प्रकार की पत्रकारिता में ध्यान रखो कि जो जिससे समझीत पत्रकारिता है तो उसकी समझोने चाहिए और एक गूड द्रिष्टी होनी चाहिए तो खेल पत्र कारिता होगे, खेलों के बारे में जानकर देने से समझ्धित पत्र कारिता, खेल पत्र कारिता कहलाती है, फिल्म पत्र कारिता का मतलब, फिल्म होता था इसके कलाकारों से समझ्धित पत्र कारिता, फिल्म पत्र कारिता कहलाती है, वानिजिक पत्र कारिता, वान अदालत में दिये जाने वाले फैसले से समंदित पत्रकारिता अदालती पत्रकारिता कहलाती है तो इस सारी पत्रकारिता पता दी गई एक विग्यान पत्रकारिता बच गई है लेकिन वो पिछले वीडियो में ही आज चुकी है अब देखे ये प्रशन एक इंपोर्टेंट प्रशन है आ सकता है आप ध्यान रखें पत्रकारिता में संदर्ब सामगरी की क्या उप्योगिता होती है संदर्ब सामगरी देखो क्या होती है किसी व्यक्ति या किसी विशे से समंदित सामगरी जो विबिन प्रकार के सोध के द्वारजों सामगरी एकठा की गई है जैसे किसी मापूर्ज के जीवन पर अधारित उसकी स्मृतियां हैं उसके साक्षातकार हैं तो वो सब भी संदर्ब सामगरिया कहलाते हैं जैसे मौसम विबा का रिकोर्ड है यह सब संदर्ब सामगरियां कहलाते हैं यानि किसी चीज़ का आपको अध्यान करना है तो उससे संदर्ब सामगरी उसके बारे में जानकरी देने से संदर्ब सामगरी संदर्ब सामगरी कहलाते है उसकी क्या उप्योगिता होती है देखिए सिद्धी सी बात है जैसे माली जी आपको एक कथा या विश्य है लिख रहे हो और अगर उसमें संदर्ब सामगरी का प्रियोग करोगे मतलब उससे समझनी जान करें लेके फिर वो कहानी लिखोगे तो रूची करो जाएगी जैसे माली जी कोई नेता आने वाला है राजस्तान में आने वाला है माली जी कोई भी जिले में आने वाला है तो एक तो क्या होता है कि उस नेता का समझार डाइरेक्टी छाप दें कि आज जुन जुन जिले में परदान मंत्री जी पधारेंगे कोई भी प्यक्तिविसे इसका मैं नाम नहीं लूगा तो माली जी ऐसे कहा दिया कि परदान मंत्री जी पदारेंगे एक तो यही समाचार एक लाइन का हो गया एक क्या होता है कि जो नेता आने वाला है उससे समधित संदर्ब सामगरी इकठा करें कि उससे जुड़ी इस मृतिया की पहले जब वो आया तो क्या हुआ उसकी पूर्वे यात्राएं और उसके कोई साथ-षातकार पड़े हैं उससे समधित अच्छे-च्छे सामगरी जुटा कि फिर वो एक उसादार पर वो समाचार दिया जाए तो वो ज्यादा रूची कर लगेगा ज्यादा पठनी होगा एक जैसे मौसम समाचारों की बात करें हम मौसम समाचारों में क्या होता है बताया जाता है जैसे हमने सुना होगा कि इस बार सरदी का सो साल का रिकोर्ड टूट गया है सामने सुना तो ये सो साल का रिकॉर्ड कहां से आया है? ये संदर्ब सामगरी से में प्राप्त हुआ पहले के रिकॉर्ड संदर्ब सामगरी का पता चल गया तो बता चल गया तो जिसे मोसम समाचार रहार, सत्यानवा में 23 डिग्री रहार, ये करके रिकोर्ड जब दिया जाए, तो वो पत्रकारिता, वो समाचार थोड़ा सा रूची कर लगता है, तो संदर्ब सामगरी की उप्योगिता है, देखिए, किसी कथा अत्वा विश्या पर लेकिन में संदर्ब सामगरी का प्रियो समाचार रूची कर हो जाता है, तो मैं तो आपको यह द्यान रखना है, कि संदर्ब सामगरी का अगर आप प्रियोग करोगे समाचार लेखन में, तो वो रूची कर हो जाएगी, सबसे मैं इसकी थीम ये ही है, और लास्ट प्रशन साथियो समाध्जेतु का, आपके अनुस साथकार का ही छोटा रूप है, इंटर्यू, नोक्रियों के लिए भी लिया जाता है, या किसी व्यक्ति भी से इसका वैसी भी इंटर्यू लिया जाता है, मीडिया के लिए भी, तो क्या होता है कि सभी प्रशन, पूरा का पूरा साथकार वो बनी बनाई, प्रस्नावली पर तरर धार्य्त नहीं होना चाहिए। कुछ प्रस्वण ऐसे भी enthusiast कृषद लिए इतर लेनल होने वाला उत्तर दे रहा हुई उत्तर दे रहा हो तर देने के दोड़ी ही और हस्तक सेपई कर रहे हुँ त wichtig कर दोड़ी साक्षाकर लेने कंदर घूतकने कई करना Your lend नियू चैनल की साक्षातकार आपने देखिये ऊंगे नियू चैनल में वाले क्या करते हैं किसी व्यक्ती का साक्षातकार ले रहे हैो उसको कोई बात पुछी हॉग विचारा पूरी बात बता हिना ही पार नहीं पार हो तो साले इंता से उसको मुख्य विश्य से जोड़ने का प्रयास करना ची ये भी क्या होता जब टीवी पर किसी बड़े वेक्ति को बुला लिया जाता हूँ उससे कोई ऐसा प्रसन पूछ लिया जा या अपति जनक प्रसन जिसका वो उत्तर सही नहीं दे सकता तो वो क्या करत साले इंता के साथ मुख्य विश्य से जोड़ने का प्रयास करना ची तो ये आपके समवाच चे तो कि इनके प्रसन नहीं जाएगा तो उनको मैं इसी वीडियो के दुरान उततर देना चाहूँगा अच्छा प्रसन लगाएे मेरेको कि देखे शोर तो कुछ भी नहीं है शोर तो पूरी किता भी पढ़लो गे-गर आप समात सेत्व पांच से पाँथ हैं पूरे भी पढ़लो गे तो बी शोर नहीं में से प्रस्क नहीं है को इतना विश्वास दिलाता हुँ कि अगर आप इन तीनों वीडियो को देखोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रशन आपके कवर हो जाएंगे और हो सकता है सारे के सारे हो जाएं आसा तो यही करता हूँ कि सारे के सारे प्रशन आपके कवर हो लेकिन मालो एक आदा प्रशन इनसे हटके आ गया तो उसके मैं कहें नहीं सकता लेकिन फिर भी आप मुझे पर विश्वास रखें और सातरी को जब आप पेपर देखे आओगे तो आप यही कोगे कि सर आपके तीने वीडियो बहुत उप्योगी थे और हमारे बहुत काम आए और ऐसी मैं आसा करता हूँ और द्यान से आप पेपर करें और यह बारा नमर का मेटर मैं ने दिया है तीन वीडियो में तो अच्छा वीडियो लगे तो लाइक से और सब्सक्राइब करें पिछे के समाध्शेत्व तो यह दोनों भाग आई बटन पर मिल जाएंगे कहीं जाने की जूरत नहीं उपर आई बटन पर क्लिक करें दोनों समाध्शेत्व के भाग आपको महाँ से मिल जाएंगे तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थेंक्यू